नमस्कार, आज महाराणा प्रताप जयंती है। हालांकि महाराणा प्रताप का जब जब जिक्र आता है, जब जब नाम आता है तो एक परम सौभाग्य की अनुभूति होती है। परंतु अभी मैं जहाँ खड़ा हूँ, अगर वहाँ इस विशेष दिवस, दिवस पर आप पहुँच जाते हैं, अगर इस दुर्ग से उस दिन जुड़ते हैं, तो सच मानिए इससे बेहतर, इससे शानदार जीवन में कुछ हो नहीं सकता है। यहाँ मैं अभी खड़ा हूँ कुंभलगढ़ दुर्ग पर। हालांकि बताया जाता है कि दुनिया की जो सबसे बड़ी दीवार है, चाइना की दीवार, उसके बाद कुंभलगढ़ दुर्ग की ये दीवारें विश्व में सबसे बड़ी मानी जाती है, सबसे लंबी मानी जाती है। मगर ऐतिहासिक अगर नज़रिए से देखें तो कोई इसके आसपास भी नहीं है। इस दुर्ग में इतिहास से जुड़े हुए इतने सुनहरे पृष्ठ हैं और उन पृष्ठों पर ऐसे ऐसे किरदार हैं, उन किरदारों के अगर नाम लेना तो हम रोमांचित हो जाते हैं, हमारे रोंगटे खड़े हो जाते हैं। अगर हम कुंभा से शुरू करें, महाराणा कुंभा, महाराणा उदय सिंह, महाराणा प्रताप, तो आप समझ सकते हैं कि ये ऐतिहासिक रूप से कितना महत्वपूर्ण ये दुर्ग है। इस दुर्ग की प्राचीर पर मैं खड़ा हूँ। पीछे आप पूरा का पूरा किला देख पा रहे हैं। इस तरफ जो, अ, प्राचीन यहाँ मंदिर बने हुए हैं। और दुर्ग की प्राचीरों को छोड़िए, आप बड़े-बड़े किलों को छोड़िए, बड़े-बड़े ये जो सारे के सारे गुंबद और ये जितनी भी चीज़ें हैं, इन सबको आप छोड़िए। अगर इस दुर्ग का अगर मैं कोई कण तक भी देखूं तो ऐसा लगता है कि शौर्य, संघर्ष, स्वाभिमान यहाँ कण कण में समाया हुआ है। तो थोड़ा सा हम चलते हैं कुबेर सिंह जी सोलंकी की तरफ, जो कि जिनके बारे में कहा जाता है कि इस किले को वो उनसे बेहतर कोई नहीं जानता है। तो वो कितना बेहतर तरीके से हम आप तक पहुंचाएंगे ये संभव नहीं हो पाएगा। तो जो सबसे बेहतर तरीके से चीज़ें आप तक पहुंचा सकते हैं उन कुबेर सिंह जी के पास चलते हैं और उनसे जानते हैं कि आखिर इस किले से जुड़ी हुई, इस दुर्ग से जुड़ी हुई तमाम अलग-अलग बातें जो आती है वो किस प्रकार से महसूस करते हैं और हमसे किस प्रकार से साझा करते हैं।
जहाँ हम खड़े हैं ये कुंभलगढ़ दुर्ग है। कुंभलगढ़ दुर्ग का निर्माण महाराणा कुंभा ने चौदह सौ तैंतालीस ईस्वी में बनाया था। मेवाड़ की पहली राजधानी नागदा, दूसरी चित्तौड़गढ़, तीसरी कुंभलगढ़ रही। और जहाँ हम खड़े हैं ये कुंभलगढ़ की Great Wall of India है, कुंभलगढ़ की दीवार है। और इस दीवार की विशेषता के साथ साथ हम जब देखेंगे हमारे पीछे की तरफ जो है ये कुंभलगढ़ दुर्ग का महल, जो इसको बादल महल कहते हैं, जिसको महाराणा कुंभा का महल कहते हैं, जो कि उदय सिंह जी की शरणस्थली कहते हैं, वो सारा महल पीछे की तरफ है। पीछे की तरफ में भी जो दूसरा किले के अंदर दूसरा किला है उसको हम कटारगढ़ के नाम से भी जानते हैं। तो कटारगढ़ में जो महत्वपूर्ण बात आती है वो आती है महाराणा कुंभा का महल आता है। महाराणा कुंभा जिस महल में रह करके उन्होंने 20 साल मेवाड़ पर राज्य किया। और उसी की तरफ जब इस तरफ आते हैं वो महाराणा प्रताप का जन्म कक्ष है। महाराणा प्रताप का जन्म कक्ष में महाराणा उदय सिंह जी का राजतिलक उसी कक्ष में हुआ। उसके बाद में महाराणा उदय सिंह जी की शादी उसी कक्ष के बाहर प्रांगण में हुई और उसी महल में महाराणा प्रताप के जो प्रथम सन, जो प्रथम लड़के हुए हैं, प्रथम उनके पुत्र हुए हैं, वो महाराणा प्रताप उसी कमरे में जन्म हुआ है। तो हम आज महाराणा प्रताप जयंती के अवसर पर कुंभलगढ़ दुर्ग में उनको पुष्पांजलि अर्पित कर रहे हैं, उनको श्रद्धांजलि दे रहे हैं। और महाराणा प्रताप अपने आप में, मैं सबसे महत्वपूर्ण चीज़ ये मानता हूँ कि महाराणा प्रताप इस भारतवर्ष के प्रथम स्वतंत्रता सेनानी थे। और स्वतंत्रता की अगर बात करें तो महाराणा प्रताप के मुकाबले उनके स्वाभिमान और स्वतंत्रता की बात महात्मा गांधी ने भी सीखी है। और महात्मा गांधी ने महाराणा प्रताप की तरह ही संघर्ष करके अपने देश को आज़ादी दिलाई है। तो आज महाराणा प्रताप की जयंती के अवसर पर हम अगर कुंभलगढ़ दुर्ग के ऊपर हैं तो हमारे लिए बहुत ही गौरव का विषय है, हमारे लिए बहुत ही स्वाभिमान का विषय है। और महाराणा प्रताप ने इस अरावली की पहाड़ियों में रह करके जिस प्रकार से जो अपना प्रताप की प्रतिज्ञा ली थी, उस प्रतिज्ञा के अनुसार अपन देखें तो उनका जीवन जो संघर्षपूर्ण रहा था। और इसी कुंभलगढ़ के आसपास जो भील जाति के लोग बाग रहते हैं, उन भील जाति के लोगों के साथ मिलजुल करके उन्होंने एक अपना नाम कमाया था, वो नाम था कीका। कीका नाम से अगर अपन प्रसिद्ध हुए हैं महाराणा प्रताप, क्योंकि कीका का मतलब होता है अपना खुद का बेटा। तो इस आदिवासियों का खुद का बेटा के रूप में अपने उन्होंने पहचान दिलाई। और महाराणा प्रताप कीका के रूप में जब हल्दीघाटी युद्ध में गए थे कुंभलगढ़ से, तब उनके साथ सभी सर्वधर्म के लोग, सर्व समाज के लोग और आदिवासी लोग उनके साथ में थे। और जब हल्दीघाटी युद्ध के समापन के बाद में भी महाराणा प्रताप इस कुंभलगढ़ दुर्ग पर आए और यहाँ आकर के पुनः इस सेना को संग्रहण किया। उसी के बाद में जब अंतिम जब युद्ध दिवेर का हुआ था, दिवेर युद्ध के बाद में जब मुगल सेना को यहाँ से, मुगल चौकी को यहाँ से हटवाया था और पुनः कुंभलगढ़ पधारे थे, तो कुंभलगढ़ का और महाराणा प्रताप का गहरा रिश्ता रहा है। इस गहरे रिश्ते के अंदर हम सभी आज गौरव के रूप में, स्वाभिमान के रूप में, उनको प्रतीक के रूप में मान करके आज पुष्पांजलि अर्पित कर रहे हैं। आज महाराणा प्रताप की चार सौ चार सौ तिरासीवीं जयंती है। उस जयंती पर आज कई आयोजन हो रहे हैं। उस आयोजन में सबसे अगर महत्वपूर्ण बात होती है तो उनके जन्म कक्ष में पुष्पांजलि करने की बात होती है। आज पूरे विश्व में, आज पूरे भारत में महाराणा प्रताप जयंती मनाई जा रही है, जहाँ पर लाखों की संख्या में, हज़ारों की संख्या में जनसभाएं हो रही हैं। लेकिन सबसे महत्वपूर्ण है कि ये जन्म कक्ष अगर महापुष्पांजलि होती है, वो एक अपने आप में गौरव की बात होती है। तो आज हम कुंभलगढ़ के कई लोगों ने और मीडिया की साक्षी में हमने महाराणा प्रताप के जन्म कक्ष में जाकर उनको पुष्पांजलि दी। ये हम सब के लिए गर्व की बात है।